इस वीडियो में हम राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड की ओर से बार बार पूछे जाने वाले रिपीट होने वाले प्रश्नों को देखेंगे और टाइम आपके पास में भी कम है तो मैं आपको बिल्कुल कम समय में अधिक प्रश्न बताने की कोशिश करूंगा। पाँच मिनट में लगभग पंद्रह बीस प्रश्नों की चर्चा करेंगे। सहजोबाई के गुरु का नाम चरणदास जी था और चरणदास जी की एक और शिष्या थी दयाबाई, ये आप दोनों याद कर लेना इसमें। इसके अलावा बात करें हवा महल के वास्तुकार की, तो हवा महल के वास्तुकार लालचंद उस्ता थे। लालचंद उस्ता हवा महल के वास्तुकार थे। हवा महल एक पांच मंजिल इमारत है जो कि जयपुर में है। सवाई प्रताप सिंह जी गंधर्वबाईसी के द्वारा, जिनके गंधर्वबाईसी जो इनके दरबारी कवि थे उनके समय में ही थे, ये आपको याद कर लेना है। इसके अलावा बात करें कि अकबर ने दिसंबर पंद्रह सौ तिहत्तर को प्रताप को समझाने के लिए किसको भेजा था, तो ये अंतिम समय में कौन आया था? टोडरमल। कौन आया था ये? टोडरमल। नेक्स्ट है नारायणी देवी वर्मा और स्नेहलता वर्मा किस प्रजामंडल आंदोलन से संबंधित रही? तो आप सभी को पता है ये मेवाड़ प्रजामंडल से संबंधित थी। कौन भूतपूर्व कोटा राज्य की जो स्वतंत्रता सेनानी है, तो इनमें से आपको याद कर लेना है आ, कमला स्वाधीन। कमला स्वाधीन है जो ये कोटा की स्वतंत्रता सेनानी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपने अगर पुराना वीडियो मेरा देखा पिछला तीसरा वीडियो, तो उसमें भी ये प्रश्न रिपीट हुआ था। संयुक्त राजस्थान के राजस्थान जो राजस्थान संघ में मेवाड़ के विलय के अस्तित्व में आया था, इसका उद्घाटन किसने किया था? तो तीसरे चरण की बात कर रहे हैं, तीसरे चरण में कौन आता है? नेहरू आते हैं। पहला, दूसरा गोडगिल, गोडगिल गोडगिल, तीसरे में चाचा, चौथे में पटेल आते हैं। फिर आपके इसमें कि मल्लीनाथ पशु मेला किस स्थान पे लगता है, तो मल्लीनाथ पशु मेला ये बाड़मेर के तिलवाड़ा में लगता है। आ, अगला प्रश्न देखते हैं हम इसमें, कौन राजस्थान का कौन सा भौतिक विभाग थार का मरुस्थल का बाग है? इनमें से जो लूणी बेसिन है वो थार के मरुस्थल का बाग है। अगला प्रश्न ये है कि वह फसल जो मृदा में नाइट्रोजन की वृद्धि करता है, तो दालें जो होती है वो नाइट्रोजन की वृद्धि करती है, राइजोबियम जीवाणु इसमें पाया जाता है जड़ों में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह नदी जो बंगाल की खाड़ी से नहीं जुड़ी हुई है, यानी कि जिसका पानी जो बंगाल की खाड़ी में नहीं गिरता, इनमें से वह कौन है? तो इनमें से जो माही नदी है इसका पानी अरब सागर की ओर जाता है, तो ये अरब सागर की शाखा हो जाएगी, बाकी तीनों ही आपके बंगाल की खाड़ी की नदियां हैं। राजस्थान की पाकिस्तान के साथ में अंतर्राष्ट्रीय सीमा की लंबाई ये आपकी होती है एक हज़ार सत्तर किलोमीटर, टोटल होती है पाँच हज़ार नौ सौ बीस, उसमें से एक हज़ार सत्तर माइनस करेंगे तो बाकी जो बचेगी, ठीक है, अड़तालीस पचास, वो आपके कौन सी हो जाएगी? अंतर्राज्यीय सीमा हो जाएगी, जो पांच राज्यों के साथ में लगती है। डांग की रानी के नाम से आप सभी को पता है, डांग की रानी करौली को कहा जाता है। ये धौलपुर का प्राचीन नाम कोठी था और अलवर को पूर्वी राजस्थान का प्रवेश द्वार कहा जाता है। स्कॉटलैंड के रूप में भी इसको जाना जाता है। पाली की सर्वाधिक सीमा टच होती है आठ जिलों के साथ में। अगला प्रश्न आपके है, इनमें से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? घग्गर नदी को सभी को पता है मृत नदी कहते हैं। बोराट एक पठार है। शेर, शेर एक अरावली पर्वतमाला की चोटी है, दूसरी चोटी है, दूसरी सबसे ऊंची चोटी है। और नागपानी एक पर्वतमाला की चोटी ही, ये भी अरावली की दर्रा नहीं है, गलत हो जाएगा ये, अपना आंसर सी हो जाएगा। फिर आपके प्रश्न पूछा है उनचालीस नंबर, इनमें से कौन सा है जो थानवाट के अनुसार ईएडी क्षेत्र में नहीं आता है? तो इनमें से कौन सा ऐसा जिला है जो ईएडी वाला क्षेत्र में नहीं आता है?
तो इसका आपके आंसर हो जाएगा हनुमानगढ़। हनुमानगढ़ में ईएडी प्रकार की जो जलवायु नहीं पाई जाती थानवेट के अनुसार। अंतिम प्रश्न इस वीडियो का, खैर वृक्ष कौन से भाग से कत्था निकालता, निकाला जाता है? तो ये आपके मध्यवर्ती लकड़ी से निकाला जाता है। इसका आंसर हो जाएगा मध्यवर्ती लकड़ी से। तो ये सभी आपके इस वीडियो में हमने पंद्रह प्रश्नों की चर्चा की। आगे की वीडियो में इसी प्रकार के और प्रश्नों की चर्चा करेंगे। आपको अच्छा लगे तो वीडियो को शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। पीडीएफ के लिए आप Telegram group ज्वाइन कर लेना और बाकी के जो पहले वीडियो देखना हो तो आप जो प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं, RPSC और RSSB बोर्ड के OLD PAPER के नाम से प्लेलिस्ट बना रखी है। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक जय हिंद, जय भारत।